ओके, चलिए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने platform DK Gupta online videos for government exam में और साथ ही साथ डाउटनट ऐप पर। तो एक बार जल्दी से जल्दी सभी के सभी बच्चे लाइव आ जाइए, देन आज की अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं, जो कि आज हम क्या करने वाले हैं दोस्तों। तो आज हम करने वाले हैं फरवरी यानी कि फरवरी मंथ में जो आपका एग्जाम हुआ था 2016 में CTET का, वो वाला पेपर। आप सभी बच्चों को पता है कि हमने CTET 2022 के लिए अभी से ही क्या कर दी थी, प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर दी थी, जिसमें मैं आपको 2011 से लेकर 2022 तक के सभी के सभी पेपर करवा रहा था, लेकिन पीछे से चल, करवाते हुए चलवा रहा था मैं आपको। हमने 2022 के सभी पेपर कर लिए, 2021 के सभी पेपर कर लिए, 2020, 19, 18 का पेपर कर लिया और 16 का पेपर कर लिया। बीच में आपका एग्जाम नहीं हुआ था, CTET बीच में कई सालों तक नहीं आया था, ठीक है। तो 2016 में जो दिसंबर में होता, सितंबर वाला, वो हमने कर लिया। आज हम फरवरी मंथ वाला करेंगे, ठीक है। अगर आपने इससे पहले वाले लेक्चर्स नहीं देखे, क्लासेस नहीं देखी है, तो आप सभी को बोलूंगा कि आप उनको देख लीजिएगा, आपको बहुत मदद मिलेगी आपके आने वाले Exams के लिए, ठीक है। चलिए, तो आज हम क्या करने वाले हैं दोस्तों, फरवरी मंथ में पूछा गया आपका पेपर CTET के अंतर्गत EVS में क्या पूछा गया था, वो आज हम सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो और डिले ना करते हुए आज के अपने लेक्चर को शुरू करते हैं, ठीक। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है कि नदी बांधों से उत्पन्न जल विद्युत के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो आपसे बताइए, जब बांध बनाए जाते हैं तो बांध जब बनाए जाते हैं तो वहां पर क्या लगाया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न करने के लिए प्रोजेक्ट वगैरह भी बनाए जाते हैं। तो इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो कि सही नहीं है। लीजिए, चार ऑप्शन है, जल्दी से बताइए। आप सभी बच्चों के पास 30 सेकंड है, आराम से क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर देने की कोशिश करिए कि क्या करेक्ट आंसर होगा इसका। फटाफट बताइए, कौन सा बच्चा बताएगा। 30 सेकंड है आप सभी बच्चों के पास, तेजी नाल दोस्तों। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर ए डी। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा। चलिए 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 चलिए, देखिए दोस्तों, सीधी सी बात है, यहां पर बोला गया कि कौन सा सही नहीं हो सकता। पहला बंधु बोल रहा है कि बांध टिकाऊ विकास को प्रोत्साहित करते हैं। देखो दोस्तों, जब भी आपका बांध का निर्माण किया जाता है या फिर कोई भी चीज का निर्माण कर लो, फॉर एग्जांपल के रूप में मानिए मैंने आपके एक दीवार का निर्माण करा, ठीक है। अब ये दीवार जब तक प्लेन रहेगी जब तक मजबूत रहेगी, लेकिन इसके ऊपर मैंने कोई चीज लाकर डाल दी, इसके जो इक्विपमेंट्स है इस दीवार पर जाकर टांग दिए, छेद कर दिए, ड्रिल कर दिए, तो बांध में सीधी सीधी सी बात है कहीं ना कहीं कमजोरी आएगी। तो लेकिन ये बोल रहा है कि वो लगाने से टिकाऊ बनता है, ये तो गलत बात है, तो ये पॉइंट आपका नहीं हो सकता, ठीक है। बाकी और भी चेक कर लेते हैं।
पानी या हवा जो होता है वो प्रदूषित नहीं करता। देखो दोस्तों, बांध जब भी बनाया जाता है ना, तो वहां पर आपका जो पूरा का पूरा गांव होता है वो पूरा का पूरा गांव को हटाकर कहीं और पर ले जाया जाता है और पानी को एक जगह इकट्ठा किया जाता है। और इकट्ठा करने पर कई बार जो पानी एक बांध में रुका रहता है वहां पर कई बार जल खराब भी होता है, प्रदूषित भी होता है। तो ये भी कहना आपका सही है, ठीक है। अगला मतलब ये भी कहना गलत है कि प्रदूषित नहीं होता। अगला बोल रहा है जल विद्युत सुविधाओं से बड़े पर्यावरणीय प्रभाव हो सकते हैं। ये तो बिल्कुल ठीक कह रहा है कि जब भी आप जल बिजली से बनाते हो तो अलग-अलग प्रकार की चीजें वहां पर, जब आपने बांध ही बना लिया तो पूरा जंगल सपाट कर दिया वहां पर आपने, बहुत सारे पर्यावरणीय मुद्दे वहां पर उठे, तो सही है। अगला है बांध जो होता है वो स्वदेशी लोगों को अपनी नदी की जीवन रेखाओं से अलग कर देता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। बांध जब भी बनाया जाता है वहां के गांव के इलाके खाली करवाए जाते हैं, वहां से उनको कहीं और जाकर बिठवाया जाता है, तो अपनी जमीन छोड़कर कहीं और जा रहे हैं वो लोग, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो इस हिसाब से देखो दोस्तों, पानी और हवा प्रदूषित करता है ये कहना सही नहीं है, पानी तो करता है ये तो बात ठीक है, तो ये कम सही है ज्यादा सही है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट हम बिल्कुल सही मानेंगे। ये जो है टिकाऊ बनाता है ये गलत है, ठीक है। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया इसका ऑप्शन नंबर ए, वो सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल एक करेक्ट आंसर लगाया। अब ये क्वेश्चन कहां से बना था, तो ये क्वेश्चन बना था दोस्तों यहां से, नदी के पास। क्या है, एक दिन गांव वालों ने सुना कि उनकी नदी पर एक बहुत बड़ा बांध बनने वाला है। देखो कुछ इस प्रकार का, ठीक है। जब भी यहाँ पर ऊपर बांध बनाया जाता है तो इसके ऊपर कुछ बिजली के प्रोडक्ट लगाए जाते हैं, इस बांध से टनल के द्वारा पानी जाता है और यहाँ पर जाकर हाइड्रोलिक वगैरह चलता है जिससे बिजली उत्पन्न होती है। तो देख सकते हो कितने ज्यादा सुरंग किए गए हैं। अब सुरंग किए जाएंगे तो बात धीरे धीरे से बात है, कमजोर तो बनेगा ही, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें देखने को मिलती हैं यहाँ पर। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर ए कि बांध टिकाऊ बनाएगा, ये कहना गलत कथन था और हमें गलत ही चुनना था, तो इसलिए option number A is the correct and right option, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस या गैसें हैं। जल्दी से बताइए कि ग्रीन हाउस गैस जो है इनमें से कौन सी है। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट बताइए, आपके पास तीस सेकंड है। क्या होगा इनमें से सही आंसर? ग्रीन हाउस गैस कौन सी है इनमें से? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर D. Option A, B, C या फिर डी। चलिए देखो दोस्तों, सीधी सीधी सी बात है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये भी ग्रीन हाउस गैस है आपकी, मीथेन जो है ये भी आपकी ग्रीन हाउस है, जलवाष्प यानी कि वाटर वेपर ये भी ग्रीन हाउस है। तो option number D is the right answer. जिस जिस बच्चों ने लगाया डी ऑल ऑफ अबव, तो बिल्कुल बच्चों ने करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कहां से बना था? ये क्वेश्चन बना था यहां से। क्या बोल रहा है यहां पर, सीधी सीधी सी बात है, क्या आप जानते हो, बोल रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकृत ऊष्मा को पृथ्वी पर रोककर ग्रीन हाउस गैस प्रभाव पैदा करता है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। तो ग्रीन हाउस गैस की बात कर रहा है, तो यहाँ पर सीधी सीधी सी बात है, देखो नीचे लिखा है carbon dioxide CO2, methane CH4, water vapour H2O, nitro oxide N2O और क्या है ओजोन O3। ये सारी की सारी जो है वो क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस है। तो यहाँ पर देख सकते हो सीधी सीधी से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन भी और जलवाष्प भी है। तो ये तीनों के तीनों क्या है हमारे ग्रीन हाउस गैस है। तो option number fourth is the right answer, उपयुक्त सभी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि भारत में ठंडे रेगिस्तान मानसून से प्रभावित क्यों नहीं होते। तो लीजिए चार बिंदु है, जल्दी से बताइए कि जो हमारे कोल्ड डेजर्ट्स हैं in India not affected by the monsoon क्यों नहीं होते, जल्दी से बताइए। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा फटाफट बताइए, कौन सा बच्चा बताएगा फटाफट बताइए। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। तेजी नाल बताओ दोस्तों। चलिए देखिए दोस्तों, सीधी सी बात है, जो हमारा भारत है ना, और भारत की जो चोटी है हमारी, ठीक है, भारत की जो चोटी है हमारी, ये वाली चोटी, ठीक है, ये वाली चोटी है पूरी की पूरी हिमालय से ढकी हुई है। क्या हुआ, पूरे का पूरा हिमालय से ढकी हुई है। तो जब भी हमारे यहाँ मानसून आता है तो ये जो है उसको बाहर जाने से रोकती है, ये पर्वत जो है हमारी उसको बाहर जाने से रोकती है। क्या करती है, बाहर जाने से रोकती है। इसलिए जो हमारा ठंडा रेगिस्तान है इसकी छाया में होने के कारण यहां पर मानसून कोई प्रभाव नहीं डालता है। ठीक है, तो हमारे लिए हिमालय जो है बहुत बड़ा अच्छा काम करता है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, जो ठंडा रेगिस्तान है वो हिमालय की क्या है, वृष्ट छाया में है, इसलिए यहां पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने लगाया सेकंड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। ठीक है, second is the perfect answer. अभी क्वेश्चन कहां से बना था, तो ये बना था दोस्तों यहां से। क्या है, भारत का ठंडा रेगिस्तान। ऊंचाई वगैरह की बात करी गई है, जो कि आपको ऊंचाई करने की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि भारत के उत्तर में जो है वो हिमालय पर्वत है, जिसकी औसत लंबाई मान लो कम से कम जो है 6000 मीटर है। क्या है, 6000 मीटर है, और इसकी अधिकतम ऊंचाई जो है वो लगभग लगभग 30 मीटर है। हिमालय जो है मध्य एशिया में आने वाली जो ठंडी हवाएं होती हैं उनको उपमहाद्वीप में प्रवेश करने से रोकता है, यानी कि ऊपर की ओर ले जाने से रोकता है, जिसके कारण वो है मानसून वहां पर प्रभाव नहीं डालता है। इसलिए सीधी सीधी सी बात है, option number second is the right answer. ठीक है, तो जिस जिस भाइयों ने सेकंड आंसर लगाया, बहनों ने, वो बिल्कुल परफेक्ट आंसर लगाया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? ताजमहल के पीले होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जिम्मेदार है? जल्दी से बताइए, which one of the following is responsible for turning Taj Mahal yellow? Option A, B, C या फिर डी। कौन सा बच्चा बताएगा? ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसमें से मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लगाना है आपको। अब कई बच्चे कहेंगे सर काफी आंसर दिख रहे हैं जो सही है। हाँ जी डियर, बिल्कुल सही कह रहे हो आप लोग, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लगाना होता है आप लोगों को। जल्दी से बताइए, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। चलिए देखिए दोस्तों, देखा जाए तो इसका पहला भी ठीक है, इसका दूसरा भी ठीक है, ठीक है। देखा जाए ये दोनों तो हटा दो, पहला भी ठीक है, दूसरा भी ठीक है। अब दोस्तों देखना होगा आपको एनवायरमेंट को। बात कर रहा है किसकी? ताजमहल की। किसकी बात कर रहा है भाई? ये ताजमहल की। अब ताजमहल पे बहुत सारे विवाद चल रहे हैं आजकल, वो बात अलग है, लेकिन ताजमहल की बात कर रहा है, ठीक है। अब ताजमहल कहां पर है आप सभी बच्चों को पता है, यूपी के अंतर्गत आता है, आपको आगरा के अंतर्गत आता है। अब आगरा के आसपास जो है देखा होगा आपने, चमड़ा उद्योग बहुत ज्यादा है। क्या है? चमड़ा उद्योग बहुत ज्यादा है। तो चमड़ा उद्योग जो फैक्ट्री वगैरह होती है, वहां पर जो निकलता है, उत्पन्न होता है, वो क्या होता है? सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा होता है। क्या होता है? सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा होता है। वैसे देखा जाए तो वायुमंडल में जल जल वाष्प होता है, उसके साथ सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब मिलते हैं तो सल्फरिक एसिड बनाते हैं, जो कि पानी के द्वारा वर्षा करवाते हैं और वो एसिड रेन करवाते हैं, अम्लीय वर्षा करवाते हैं। और उस अम्लीय वर्षा से संगमरमर जो होता है वो पीला पड़ रहा है। और ताजमहल किससे बना हुआ है? संगमरमर से ही बना हुआ है। तो वहां पर आपको ये दोनों सही थे, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा निकलता है चमड़ा उद्योग से, इसलिए आपको इन्वायरमेंट चेक करना पड़ेगा कि पूछा कहां, स्पेसिफाई पूछा इसने ताजमहल, इसलिए option number second is the perfect answer. अब ये क्वेश्चन कहां से बना था? तो आपकी साइंस की बुक से बना गया था। देखो क्या है, ताजमहल की बात करी गई है, इसमें देखो साफ साफ बोला है कि उद्योग जो होते हैं वो सल्फर डाइऑक्साइड वाले, आप सभी को पता है मथुरा के अंदर चमड़ा उद्योग, तेल उद्योग बहुत ज्यादा है, तो वहां पर जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा निकलता है और साथ ही साथ में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की बात कही गई है। तो इन दोनों के द्वारा जब उत्पन्न होता है, जल वाष्प के साथ ही जब अभिक्रिया करता है तो सल्फरिक अम्ल या फिर नाइट्रिक अम्ल बनाती है, जो कि वर्षा अम्लीय बनाता है, और उसी के कारण जो हमारा ताजमहल है वो क्या हो रहा है, पीला होता हुआ जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों देखो, पहली बात क्या है सल्फर डाइऑक्साइड की, और फिर बाद में बात कर रहे हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की। तो वह आपको वातावरण के अनुसार देखो कहा इसने दोनों है, लेकिन आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट देखना है कि वहां पर इन्वायरमेंट में किसको स्पेसिफाई का है, तो स्पेसिफाई कहा था इसने ताजमहल को, इसलिए option number second is the perfect answer, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि गोलकुंडा किला किसने बनवाया था? जल्दी से बताइए, जो गोलकुंडा किला था, फोर्ट था, उसको किसने बिल्ड करवाया था? Who? Option number A, B, C या फिर ए डी। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी बच्चों को पता होगा, EVs की बुक के अंतर्गत आपका एक चैप्टर है, कौन सा? गोलकुंडे किले के बारे में, जब दादी अपने पोतों को घुमाने के लिए ले जाती है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए क्या होगा, option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर ए डी। जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए। चलिए तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिस जिस बच्चों ने लगाया काकतीय राजवंश, वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। तेरहवां, तेरहवीं शताब्दी के आसपास जो है काकतीय राजवंश ने इसका निर्माण करवाया था, जो है कि मिट्टी का बना हुआ एक किला था। तो option number third is the right, right answer. ठीक है, अब ये क्वेश्चन कहां से बना था? तो क्वेश्चन बना था दोस्तों यहां से। किले में कितना कुछ देख सकते हो, सीधी सी बात है। यहां पर देखो लिखा हुआ था कि बाहर लिखा था कि सन 1518 से लेकर 1687 तक जो यहां पर कुतुब शाही सुल्तान थे वो एक के बाद एक इन्होंने यहां पर राज किया। तो क्वेश्चन बनेगा अगर सबसे ज्यादा गोलकुंडा किला में किसने राज किया था? कुतुब शाही सुल्तानों ने करा था 1518 से लेकर 1687 तक। ठीक है, इन्होंने सबसे ज्यादा राज करा था। और यह जो किला में निर्माण करवाया गया था वो 13वीं शताब्दी में काकतीय राजवंश के द्वारा इसको निर्मित करवाया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहां से क्या बना? ऑप्शन नंबर यहां से बना थर्ड। जिस जिस बच्चों ने लगाया थर्ड वो बच्चों ने बिल्कुल परफेक्ट आंसर लगाया। ठीक, आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि 15 जी एम एल घनत्व और 3 एम एल आयतन क्या है वाले किसी वस्तु का द्रव्यमान क्या होगा। लीजिए सीधी सीधी सी बात है, आयतन और घनत्व दोनों को दे रखा, मास भी दे रखा आपको, डेंसिटी भी दे रखी है, सॉरी डेंसिटी भी दे रखी है और वॉल्यूम भी दे रखा है, मास पूछा है आपसे। तो सीधी सीधी सी बात है, एक तरीके से आप मानकर चलिएगा। इस चीज को करने के लिए क्या करोगे आप, इस चीज को करने के लिए ये कर दीजिए, आंसर आ जाएगा आपका। क्या कर दीजिए, ये कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। कहने का तात्पर्य आपका यहां पर ये है कि 15 गुना में 3 इज इक्वल टू में पंद्रह तिया पैंतालीस, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया इसका ऑप्शन नंबर सेकंड, वो सभी के सही बच्चों ने क्या लगाया, बिल्कुल परफेक्ट आंसर लगाया। Second is the right answer. ठीक है, ये क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं, तो ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं दोस्तों साइंस की बुक से। अब कई बच्चे पूछेंगे कि सर साइंस की बुक से तो केवल इस बार पूछना शुरू करा, नहीं दोस्तों, बहुत पहले से इसने साइंस की बुक से पूछना शुरू कर रखा है। ठीक है, अगर आप मुझसे पहले से जुड़े हुए हो तो मैं आपको कई बार आपको करवा चुका हूं, बता चुका हूं इस चीजों के बारे में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है। लीजिए अब बताइए इनमें से कौन सी अदिश राशि है। कहने का तात्पर्य स्केलर क्वांटिटी है। Option number A, B, C या फिर डी। आप सभी बच्चों को पता होगा, मैंने कई बार पढ़ाया, मैंने आपको कई बार अदिश और सदिश राशि पूछ लिया जाता है, तो जल्दी से बताइए अदिश राशि कौन सी है। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी, जल्दी से बताइए।
चलिए बहुत अच्छी बात है। जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर ए द्रव्यमान यानी कि मास, वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। ये क्या होता है आपका स्केलर क्वांटिटी यानी कि अदिश राशि होता है। अब ये क्वेश्चन कहां से बना था? तो ये क्वेश्चन बना था साइंस की किताब से। कहां साइंस की किताब से कहां से? तो सदिश और अदिश राशि करके आपका एक टॉपिक दिया हुआ है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिन राशियों में सिर्फ परिमाण यानी कि मात्रा होती है वो क्या कहलाता है? अदिश राशि कहलाता है। जैसे कि चाल हो गया, दूरी हो गया, द्रव्यमान हो गया, आयतन हो गया, ये सारे के सारे क्या हैं? अदिश राशि है। और इसी के विपरीत जिन राशियों में मात्रा यानी कि परिमाण और साथ ही साथ में दिशा हो, क्या हो? दिशा हो, दोनों हो, वो क्या कहलाती है आपकी? तो सदिश राशि कहलाती है। जैसे कि वेग हो गया, बल हो गया, संवेग हो गया, ये सारी की सारी चीजें क्या है? इनके अंतर्गत मात्रा यानी कि परिमाण तो है ही, लेकिन साथ ही साथ में दिशा है। कहीं ना कहीं देख सकते हो दबाव, जैसे बल ऊपर से दाएं से बाएं से कहीं ना कहीं से बल लगा रहे हो आप, उसको लेकर जा रहे हो, कहीं ना कहीं धक्का मार रहे हो, तो उनको दिशा भी होती है उसके अंतर्गत, ठीक है। तो इसलिए अदिश और सदिश राशि में इन चीजों का ध्यान रखिएगा। यहां पर बोला गया था आपसे क्या? अदिश राशि, तो द्रव्यमान क्या है आपका? अदिश राशि है, ठीक है। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर ए, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? एक ऐसी वस्तु जिसमें से कोई भी प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती कहलाती है। तो जल्दी से बताइए, कोई भी ऐसी ऑब्जेक्ट या फिर जिसके अंतर्गत से लाइट जो है रे वो ए, क्या है, ट्रांसफर नहीं होती है, निकलती नहीं है। सीधी सीधी बात है, लाइट बोल लो या फिर सनलाइट बोल लो, सूरज की किरणें बोल लो, कुछ भी बोल लो, ठीक है। आपके बुक्स में तो एग्जाम, आपके बुक में तो टॉर्च लेकर इसका क्या किया गया है, एक्सपेरिमेंट किया गया। टॉर्च भी एक तरीके से लाइट ही है। तो जल्दी से बताइए क्या कहेंगे, अगर किसी भी वस्तु के अंदर, जैसे मैं हूं, मेरे पेट के सामने आप टॉर्च मारोगे तो पीछे से टॉर्च की लाइट निकल जाएगी? नहीं, नहीं निकलेगी। लेकिन मैं ये चश्मा लूंगा, इस शीशे पर टॉर्च मारूंगा तो इसके शीशे से अंदर से लाइट निकल के मेरे बाहर आ जाएगी। क्यों? सीधी सी बात है, रोशनी आर पार निकलेगी। तो सीधी सी बात है, जिसके अंतर्गत से आपकी रोशनी निकल जाती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसके अंतर्गत कहा जाता है ट्रांसपेरेंट। और जिसके अंतर्गत से रोशनी नहीं निकल पाती, जैसे मेरे पेट में, छाती में कहीं पर भी टॉर्च मारोगे तो मतलब लाइट मारो, टॉर्च फेंक के मत मार देना, ठीक है, लाइट मारोगे तो पीछे से नहीं निकलेगी वो, उसे क्या कहते हैं? ओपेक्यू कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? अपारदर्शी कहते हैं। तो option number A is the right answer. जिस जिस बच्चों ने ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कहां से बना था? तो ये क्वेश्चन बना था यहां से। अब देखो यहां पर साफ बोल रखा है कि अपारदर्शी वस्तुएं प्रकाश को अपने से होकर नहीं जाने देती। जैसे कि यहाँ पर देखो एक बच्ची जो है, इमेज आपको आई थिंक दिख रही होगी, हाँ जी दिख रही है आपको इमेज। एक बच्ची जो है टॉर्च लेकर वो टॉर्च मार रही है इसके ऊपर, और पीछे देखो इसकी परछाई बन रही है। अगर परछाई नहीं बनती तो आर पार चली जाती रोशनी, ठीक है। तो इसे ही कहा जाता है ओपेक्यू। तो जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार क्या होगा जिसका द्रव्यमान चांद की सतह पर 10 केजी है। लीजिए आपको एक ऐसा बताना है जिसका मास जो है वो 10 केजी है, कहां पर? वो आपका है अर्थ पर, तो उसका मून पर वेट क्या होगा, यही पूछा ना भाई? अच्छा हाँ जी यही पूछा है। पूछा है कि चंद्रमा की सतह पर 10 केजी है, पृथ्वी पर पूछा है, यही पूछा है। हाँ जी, पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का क्या भार होगा जब चंद्रमा के अंतर्गत उसका भार जो है वो 10 केजी है। जल्दी से बताइए। Option number A, option number B, option number C, option number D या फिर कुछ नहीं। चलिए देखो दोस्तों, इसका सीधी सीधी सी बात है, आप सभी बच्चों को पता होगा कि वेट क्या है। वेट देखा जाए तो एक तरीके से क्या है, ये कुछ नहीं है, एक तरीके से फोर्स है। क्या है? फोर्स है। जैसे कि मैं हूं, मेरे ऊपर जो है दबाव जो लग रहा है पृथ्वी के ऊपर, किस कारण? गुरुत्वाकर्षण के कारण, ग्रेविटी के कारण जो दबाव लग रहा है वही तो मेरा भार है एक तरीके से। इसलिए कहा जाता है कि वेट जो है वो एक तरीके की फोर्स है। मेरे को पृथ्वी अपनी ओर खींच रहा है तो मेरा जो द्रव, मेरा जो वेट होगा ना वो पृथ्वी पर कुछ और होगा, चंद्रमा पर कुछ और होगा। इसको बांटने के लिए एक फिक्स वैल्यू रखी गई है। क्या फिक्स वैल्यू रखी गई है? तो फिक्स वैल्यू ये है दोस्तों कि कोई भी व्यक्ति का वेट जो है पृथ्वी के ऊपर अगर 60 केजी है तो चंद्रमा की सतह के ऊपर यानी कि मून के ऊपर उसका जो वेट होगा उसका वन सिक्स्थ होगा। क्या होगा? उसका वन सिक्स्थ होगा। ये फिक्स वैल्यू रखी गई है। क्या रखी गई है? ये फिक्स वैल्यू रखी गई है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस बात का, ये क्या है? फिक्स वैल्यू रखी गई है। इसी प्रकार से जो हमारा अर्थ है उसके ऊपर जो ग्रेविटी लगती है, उसके ऊपर जो ग्रेविटी लगती है उसके जो वैल्यू रखी गई है उसको भी एक फिक्स रखी गई है। वो क्या रखी गई है? तो 9.8 मीटर सेकंड स्क्वायर रखी गई है। ठीक है, तो ये कुछ फिक्स वैल्यू रखी गई है, इनको आपको पता होना चाहिए तभी आप क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो पृथ्वी के ऊपर जो ग्रेविटी है उसकी जो रखी गई है 9.8 मीटर स्क्वायर सेकंड रखी गई है। ठीक है, सेकंड स्क्वायर रखी गई है और मून का वन बाय सिक्स रखी गई है। अब देखो सीधी सीधी सी बात है, अगर किसी का वजन मून के ऊपर, किसके ऊपर? मून के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर साठ के जी, दस के जी सॉरी, तो अर्थ के ऊपर देखो सीधी सी बात है, अर्थ के ऊपर किसी का वजन अगर 60 किलो है तो चंद्रमा पर जाकर वो 10 किलो का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सीधी सीधी सी बात है वन बाय सिक्स हो जाएगा। तो वही वाली बात है, इसको टेंथ को वन बाय सिक्स से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, ये नीचे वाली वैल्यू ऊपर जाएगी तो ये क्या होगा, 60 केजी। तो अर्थ पर उसका वजन कितना हो जाएगा, 60 केजी हो जाएगा। ठीक है, अब अर्थ से जो है वो मून पर जाएगा तो मून पर उसका वजन क्या हो जाएगा, 10 केजी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वन बाई सिक्स हो गया ये, क्योंकि 60 को अगर वन बाई सिक्स करोगे तो सीधी सीधी सी बात है ना, 10 कट जाएगा। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा एक तरीके से लॉजिक है इसके पीछे, और कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी के ऊपर हमारा जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, मैंने अभी आपको बताया weight is equal to force होता है। ग्रेविटेशनल जो फोर्स लगता है हमारा वो अलग होता है, और चांद पर जाओगे तो वहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स है ही नहीं, तो वहां पर वजन क्या होगा आपका, हल्का होगा। तो कोई भी चीज अगर वस्तु पृथ्वी के ऊपर 60 किलो की है तो चंद्रमा पर जाकर उसका एक बटे छह यानी कि 10 किलो की रह जाएगी। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर क्या होगा, 60 केजी।
एक बार दोबारा देख लूं, जिसका द्रव्यमान चंद्रमा की सतह पर 10 केजी और पृथ्वी पर क्या होगा? हाँ जी दोस्तों, option number first is the right answer. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा मास हमेशा सेम रहता है, वेट में ऊपर नीचे बदलाव होगा। ठीक है, तो जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। अब ये क्वेश्चन कहां से बना था आपका, ये जरूरी है। तो क्वेश्चन बना था आपकी साइंस की बुक से, किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार। तो ये पूरा का पूरा एक टॉपिक दिया हुआ है, उसमें आपको एक पूरा का पूरा फॉर्मूला दिया है, वही सॉल्व करके वन बटे सिक्स लाया गया है कि किसी का भी भार अगर पृथ्वी पर क्या है, नॉर्मल है, तो उसका एक बटा छः हो जाएगा चंद्रमा पर जाने पर। ठीक है, एक बटा छः कम हो जाएगा उसका वजन। तो यही पूरी की पूरी बात मैंने अभी आपको समझाने की कोशिश करी। अब यहीं पर ही दो क्वेश्चन और दे रखे थे। क्वेश्चन तो वैसे बहुत ज्यादा दे रखे थे, लेकिन वो आपके अलग प्रकार के क्वेश्चन थे, वो आपके एग्जाम में देखने को नहीं मिल सकते, नहीं मिलेंगे, क्योंकि वो काफी साइंस के फैक्चुअल चीजों पर। लेकिन दो क्वेश्चन काफी अच्छे लगे जो कि आपके पूछे जा सकते हैं। कौन कौन से? तो पहला क्वेश्चन ये रहा, आराम से पढ़ो और बताओ। बोल रहा है कि एक वस्तु का द्रव्यमान 10 केजी है तो पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा? जल्दी से बताइए, सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर एक वस्तु का द्रव्यमान जो है क्या है, 10 केजी है, तो पृथ्वी पर उसका भार क्या होगा? जल्दी से बताइए। Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी। फटाफट बताइए, फटाफट बताओ दोस्तों, आराम से सॉल्व करो। आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही होगी, लेकिन कोई बात नहीं, आराम से सॉल्व करो। एक तो क्वेश्चन ये था आपका, और इसी से रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन एक और है। क्या है ये है, देखो दोनों क्वेश्चन मैं यहां ले आया हूं। क्या बोल रहा है इसमें, इस क्वेश्चन में? तो एक वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पर 10 एन आता है, तो इसका न्यूटन यानी कि भार चंद्रमा की सतह पर मापने पर कितना होगा? तो दोस्तों देखो, ये सिंपल वाला क्वेश्चन है और ये थोड़ा टिपिकल सा क्वेश्चन है। दोनों में क्या डिफरेंस है मैंने आपको अभी समझाया भी था, टेंशन ना लो। आप पहले इसको समझ लो, सिंपल वाले को, सिंपल से हार्ड पर चलते हैं। देखिए, एक वस्तु का जो पृथ्वी के ऊपर सतह के ऊपर मापे जाने पर जो क्या आ रहा है, भार, भार यानी कि वेट, वेट नापा जा रहा है किसके ऊपर, अर्थ के ऊपर, तो कितना आ रहा है, 10 न्यूटन आ रहा है।
ठीक है, क्या आ रहा है, टेन न्यूटन आ रहा है, यही बोल रहा है। अब यही बोल रहा है कि इसकी चंद्रमा की सतह के ऊपर क्या होगा। चंद्रमा की सतह के ऊपर अभी मैंने आपको बोला जो भार होता है उसका एक बटे छह हो जाता है। क्या हो जाता है, एक बटे छह हो जाता है। तो सीधी सीधी सी बात है भाई, टेन को मल्टीप्लाई कर दो वन बटे सिक्स से, क्योंकि एक बटे छह उसका करना है हमें। तो आप इसे काटोगे तो क्या होगा, छह कम छह दशमलव चार, छह छह छत्तीस, बचा आपका चार, छह छह छत्तीस, यानी कि छह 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 बार बार आता रहेगा। तो छह छह को और आपको छह सात कर लो, क्यों? क्योंकि ऑप्शन में साफ साफ दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए। तो जिस जिस बच्चों ने इसका ऑप्शन नंबर ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। क्यों? क्योंकि देखो दोस्तों एक पॉइंट छह छह ये दे रखा, बार बार यही आता रहेगा, अप्रोक्स में आता रहेगा आपका, ठीक है। तो इससे अच्छा छः छः को छः सात मान लो, क्योंकि ऑप्शन नंबर छः सात दिया हुआ है इसलिए हमने छः सात मान लिया। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर ए, उन बच्चों ने बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। तो ये तो सिंपल था क्योंकि एक बटे छः करना था हमें। मैंने अभी अभी आपको बताया कि कोई भी पृथ्वी के ऊपर भार जो होगा उसका एक बटे छः हो जाएगा चंद्रमा की सतह पर। यहाँ पर चंद्रमा पर पूछा था, इसलिए ये वाला क्वेश्चन हो गया। अब मेन बात आती है यहाँ पर, मेन बात क्या आती है यहाँ पर, इस वाले क्वेश्चन को समझना है। तो मैंने अभी अभी आपको बताया था दोस्तों, कोई भी चीज जो है वेट, वो वेट क्या है एक तरीके का, वेट जो है वो फोर्स है जो उसके ऊपर लगने वाला बल है। जैसे मेरे ऊपर पृथ्वी पर जो बल लग रहा है वो है, ठीक है। अभी मैंने आपको बोला कि चंद्रमा पर एक बटे छह है, तो ग्रेविटी का जो फॉर्मूला रखा जाता है अर्थ के ऊपर वो रखा जाता है nine point eight M N S square, metre मतलब मीटर पर सेकंड स्क्वायर कहा जाता है इसको, ठीक है, ये कहा जाता है। अब सीधी सीधी सी बात है, what is the weight on the earth ये बोला है इसने। तो सीधी सीधी सी बात है, वेट का जो फॉर्मूला होता है ना, यहां पर आपको वेट का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, तो होता है मास गुना में ग्रेविटी, ये होता है फॉर्मूला। क्या होता है, मास गुना में ग्रेविटी। तो वेट की बात करी गई है तो मास अपने पास क्या है, टेन के जी है, और गुना में ग्रेविटी क्या है, नाइन पॉइंट एट है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया ये वैल्यू होती है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 98 न्यूटन आ जाएगा। तो सीधी सीधी सी बात है, 98 कहाँ है, option number second is the right answer. तो जिस जिस बच्चों ने लगाया इसका ऑप्शन नंबर सेकंड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, इसलिए मेरे को आपको करवाना जरूरी था। पृथ्वी पर जो ग्रेविटी का फोर्स होता है, देखो दोस्तों ये चीज जो है फिक्स कह सकते हो आप, लेकिन ये चीजें चेंज भी होती है। कैसे चेंज होती है? अगर आप जो हमारी लाइनें खींची हुई है, लेटीट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड खींची हुई है, अगर आप जीरो पर हो, जीरो डिग्री पर हो, तो आपका 9.8 रहेगा फिक्स, लेकिन वहीं पर ही आप पहाड़ों पर चले जाओगे या फिर नीचे चले जाओगे तो ये कम होगा, सीधी सी बात है। तो इसलिए हम इसको एक फिक्स वैल्यू मान लेते हैं कई बार इसको 10 भी मान लिया जाता है, लेकिन हम 9.8 ही मानेंगे इसको, क्योंकि एक वैल्यू साइंस के अंतर्गत हमें फिक्स दी हुई है। तो मल्टीप्लाई करेगा 10 हमें दिया ही हुआ था, डायरेक्टली आपका आंसर आ गया 98 न्यूटन, ठीक है। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर क्या, अब कई बच्चे कहेंगे सर 99.8 को 10 से मल्टीप्लाई करो, देखो दोस्तों जीरो यहाँ पर हटा दी तो जीरो पॉइंट यहाँ हट जाएगा, तो सीधी सीधी सी बात है 98 आ जाएगा, ठीक है। इसलिए option number second is the correct answer, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड थे, इसलिए मैंने ये दो क्वेश्चन यहाँ डलवा दिए। अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको इन चीजों के बारे में पता होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ जितना मैंने समझाया आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। बाकी कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक विलय का विघटन दर डैश पर निर्भर करता है। तो जल्दी से बताइए, कोई भी सॉल्यूशन का जो सॉल्यूट होता है वाटर के अंदर या डिसॉल्व होता है उसका किसके ऊपर निर्भर करता है, जल्दी से बताओ। Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी। फटाफट बताओ, जल्दी से बताइए दोस्तों। चलिए तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, सतही क्षेत्र पर, सरफेस एरिया पर। जिस जिस बच्चों ने लगाया ऑप्शन नंबर थर्ड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया है। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज का क्षेत्रफल ज्यादा होगा, मतलब सतही क्षेत्र ज्यादा होगा तो उसके अंदर डिसॉल्व जल्दी हो जाएगा, और जिसका कम होगा उसके अंदर का देरी से होगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के रूप में मानो मैंने आपको एक गिलास पानी दिया, ठीक है, एक गिलास मैंने क्या दिया, पानी दिया, और वहीं पर ही मैंने आपको एक बड़ी वाली टैंकी जो कि 20 लीटर की है वो दिया मैंने आपको भर के पानी का। अब मैंने बोला इसके अंतर्गत एक चम्मच सॉल्ट यानी कि नमक डालो और इसके अंतर्गत भी एक चम्मच डालो, तो सीधी सीधी सी बात है किसके अंदर जल्दी घुलेगा, तो ये जो टंकी है इसके अंदर तो एक चम्मच जो हमारा सॉल्ट होगा वो दिखेगा भी नहीं कहाँ गया, तो सतही क्षेत्र इसकी बढ़ा दी हमने, इसकी घटा दी, तो ज़्यादा होगा तो जल्दी डिसॉल्व होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ देखो, यहाँ पर आपका ग्लास में घोल रहा है और यहाँ पर एक बीकर में घोल रहा है, तो जल्दी किसमें घुलेगा, सीधी सी बात है दिखेगा भी नहीं, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सतही क्षेत्र जब बढ़ेगा तो जल्दी घुलेगा, तो option number third is the right answer. जिस जिस बच्चों ने थर्ड लगाया बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। साइंस से ही ये क्वेश्चन पूछा गया था आपका, ठीक। चलिए बाकी आपका ईवीएस में भी है, जब वो नींबू पानी बना रही होती है, आप सभी बच्चों को चैप्टर पढ़ाया था मैंने, ठीक। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए, ये आपका पैडागोजी, मैंने आपको बोला था कि मैंने आपको पैडागोजी का एक पीडीएफ सेंड करवाया था टेलीग्राम पर, हूबहू वहीं से ही क्वेश्चन उठाया हुआ है ये वाला, ठीक है। बोला गया कि बाला, बाला का जो है पूरा रूप क्या है, बाला, ओ बाला, वो वाला बाला नहीं, ये वाला बाला, इसकी फुल फॉर्म क्या है, सीधी सीधी सी बात है, फिक्स क्वेश्चन है, फुल फॉर्म पूछा गया है बी ए एल ए की, बाला की, जल्दी से बताइए।
बहुत बढ़िया। तो दोस्तों जिस जिस बच्चों ने लगाया इसका क्या, बिल्डिंग एज लर्निंग एड, वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। इस बाला के मुताबिक जो होता है, बिल्डिंगों के ऊपर अलग-अलग प्रकार की चित्र पेंटिंग बनाई जाती है जिसके द्वारा बच्चा सीख सके। जैसे कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल में देखा होगा ना, दीवारों पर अलग-अलग प्रकार के चित्र बनी होती है, तो उन चित्रों के द्वारा, उन पजल के द्वारा बच्चों को सिखाया जाता है। तो बिल्डिंग एज लर्निंग एड के रूप में इस्तेमाल करी जाती है। यानी कि बाला की फुल फॉर्म ये है कि बिल्डिंग, जो भी हमारे स्कूल की बिल्डिंग है, उसको एज ए लर्निंग यानी कि अधिगम की एक वस्तु की तरह इस्तेमाल किया जाता है अलग अलग पेंटिंग बनाकर, इसलिए बिल्डिंग एज लर्निंग एड कहा जाता है इसको, अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग। जैसे कि आप यहां पर देखो, ये है आपका चित्र। पहले तो फुल फॉर्म देखो, ये है बाला, बिल्डिंग एज लर्निंग एड, ऐसे साफ कहा है एलिमेंट्री स्कूल के लिए। जैसे कि आप ये देखो, एक ट्रायंगल बनाया गया है, लेकिन ये पजल शुरू कहां से हो रहा है, कहां खत्म हो रहा है, आप बता नहीं सकते। क्यों बोलोगे सर यहां से शुरू हो रहा, आगे जाकर इसके पीछे छुप गया, अभी छुपा है तो आगे देखोगे तो यहां छुप गया, अब फिर वहीं देखोगे तो यहां भी छुप गया, तो यहां पर भी छुप रहा है, यहां पर भी छुप रहा है और यहां पर भी छुप रहा है। अब भाई कहां से शुरू हुआ है, सही में यार अजीब सा लग रहा है ये, ठीक है। तो कहां करा क्या गया है, तो एक ये वाली लाइन ली गई है, एक ये वाली लाइन ली गई है, एक ये वाली लाइन ली गई है, एक ये वाली, ऐसे करके आपका ये बनाया गया। वैसे आप ये हाथी देखो, इसकी कितनी टांगे हैं, मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। मैं भी देखता हूं बच्चों के जो ऑफलाइन कमेंट होगा हमारा नीचे वाला, उसमें मुझे नीचे लिखकर बताइएगा इस हाथी की कितनी टांगे हैं। कोई बच्चा मुझे इसकी हाथियों की टांगे लिखकर बताइए कितनी टांगे। तो अजीब सा लग रहा है कि कहां से कहां टांगे निकल रही हैं। हमें देखने पर ऐसा लग रहा है ये भी टांग है, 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 ये भी टांग है और ये भी टांग है। भाई इतनी थोड़ी होती है हाथी की टांगे। तो एक तरीके से पजल बनाकर बच्चों को सिखाने की कोशिश करी जाती है। इसी को ही कहा जाता है बिल्डिंग एज लर्निंग एड। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, थर्ड सही होगा। जिस जिस बच्चे ने लगाया थर्ड, वो बच्चे ने बिल्कुल परफेक्ट आंसर लगाया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वाष्पीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस स्थिति में सबसे धीमी गति से होगी, यानी कि धीमी होगी। तो ये चार बिंदु हैं, जल्दी से मुझे सोचिए और इसका आंसर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। ये क्या है आपका होमवर्क। कल एक बच्चा बोल रहा था, मतलब लास्ट क्लास में बोल रहा था कि सर आप होमवर्क क्यों नहीं देते हो, तो ये आज का होमवर्क है। मुझे आपको इसका आंसर बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में, वो भी ऑन ऑफलाइन कमेंट में, ठीक है। नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा कि करेक्ट आंसर क्या होगा। बाकी इसका करेक्ट आंसर जो होगा जब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो उसको मैं आंसर मैं डिटेल में अगली क्लास में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो जल्दी से इसका आंसर मुझे बताइएगा। चलिए, तो ये था दोस्तों आज का अपना टॉपिक। बाकी इसका जो पीडीएफ होगा वो थोड़ी देर में मैं यहाँ पर शेयर करवा दूंगा, ठीक है। वहां से जाकर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। ये अपना Telegram Channel है DK Gupta double one double two, यहाँ पर जाकर शेयर, अड़तीस हजार से ज्यादा बच्चे हैं मेरे नाम से फेक बहुत बने हुए हैं। तो जब भी टेलीग्राम डाउनलोड करोगे तो सीरीज में लिखिएगा, जगह मत छोड़िएगा, DK Gupta double one double two, जगह मत छोड़िएगा, सीरीज में लिखिएगा, मिल जाएगा। अड़तीस हजार बच्चे जुड़े हुए हैं, हमारे चैनल का लोगो भी लगा हुआ उस पर, ठीक है। बाकी अभी तक किसी बच्चे ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में जो बेल नोटिफिकेशन होगा उसको दबाकर ऑल पर सेट कर लीजिएगा, तभी आपको क्लास का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलेगा। ठीक है, तो ये था दोस्तों आज का अपना पूरा का पूरा लेक्चर। क्वेश्चन कम थे इसलिए जल्दी अपना ये लेक्चर खत्म हो गया। ठीक, चलिए अब मुझे बताइए कि टोटल क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ताकि आपका मुझे फीडबैक मिल सके। नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। ठीक है, चलिए तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही रहने देते हैं। बाकी जब नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो नेक्स्ट ईयर का पेपर करने की कोशिश करेंगे। ओके, तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए सभी बच्चों को धन्यवाद।